नमस्कार, Study Zone चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो Study Zone और study zone government job channel को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके साथ साथ नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि आप हमारे नई वीडियोज़ के अपडेट जल्द से जल्द पा सकें। फ्रेंड्स, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने हरियाणा पुलिस भर्ती 2018 के लिए एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन 2018 रिलीज कर दिया है। इसमें सिलेबस में कुछ नई चीज़ें ऐड की गई हैं और नया एग्जाम पैटर्न बनाया गया है। सिलेक्शन प्रक्रिया में भी पहले से कुछ चेंजेस किए गए हैं। इस वीडियो में मैं आपको इस इन सभी के बारे में डिटेल में बताऊंगा। हरियाणा पुलिस भर्ती 2018 में सबसे पहले रिटन एग्जाम लिया जाएगा और रिटन एग्जाम का सिलेबस पहले से कुछ डिफरेंट है। इसमें general studies, general science, current affairs, general reasoning और मेंटल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आएंगे, न्यूमेरिकल एबिलिटी के भी आएंगे और ये सब तो पहले भी मौजूद था, लेकिन इस बार के एग्जाम में एग्रीकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री और कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज के 10 क्वेश्चन आएंगे कम से कम। ये सभी क्वेश्चंस पहले नहीं थे और इसमें मैंडेटरी है कि कंप्यूटर नॉलेज के कम से कम 10 क्वेश्चंस आएंगे, तो आप इसको भी अपना स्ट्रॉन्ग पार्ट बनाएं। इसमें Constable के एग्जाम में ट्वेल्थ क्लास तक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी आपके जो भी क्वेश्चंस आएंगे उन सभी का स्टैंडर्ड रहेगा ट्वेल्थ क्लास। और Sub Inspector के एग्जाम के लिए ग्रेजुएशन लेवल तक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इन सभी में पिछली बार से ज़्यादा स्टैंडर्ड बढ़ा दिया गया है। पिछली बार टेंथ क्लास तक के क्वेश्चन पूछे गए थे, तो आप अपनी तैयारी को इसी हिसाब से बढ़ा लें कि Constable वाले ट्वेल्थ क्लास तक का स्टैंडर्ड बढ़ाएं और ग्रेजुएशन Sub Inspector वाले ग्रेजुएशन लेवल तक का। इसमें आपका रिटन एग्जाम 80 मार्क्स का होगा, जिसमें टोटल 100 क्वेश्चंस आएंगे। आपके लिए इसके लिए ड्यूरेशन रहेगी 90 मिनट्स, यानी डेढ़ घंटे का आपका एग्जाम होगा और हर एक करेक्ट क्वेश्चन के लिए आपको 0.8 मार्क्स मिलेंगे। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और आपका मीडियम ऑफ एग्जाम हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपका क्वेश्चन पेपर होगा। आप कोई सी भाषा चूज कर सकते हो। इसमें पहले रिटन एग्जाम लिया जाएगा और रिटन एग्जाम होने के बाद कैंडिडेट्स को फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। फिजिकल टेस्ट में टॉप के सेवन टाइम्स बच्चों को बुलाया जाएगा हर एक कैटेगरी में, यानी जिस भी कैटेगरी में जितनी भी वैकेंसीज है उसको सेवन से मल्टीप्लाई करके टोटल जितने भी कैंडिडेट्स हो गए टॉप के इतने कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। फिर इन सभी कैंडिडेट्स के लिए फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में मेल कैंडिडेट के लिए टोटल डिस्टेंस है 2.5 किलोमीटर, ढाई किलोमीटर आपको 12 मिनट में कंप्लीट करने होंगे। ऐसे फीमेल कैंडिडेट के लिए एक किलोमीटर का डिस्टेंस तय किया गया है और उसको ये डिस्टेंस 6 मिनट में कंप्लीट करना होगा। एक्स सर्विसमैन के लिए भी एक किलोमीटर है, लेकिन एक्स सर्विसमैन के लिए टाइम पाँच मिनट रहेगा।
फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट के साथ साथ फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी लिया जाएगा, मतलब फिजिकल मेजरमेंट लिया जाएगा। इसमें मेल के लिए हाइट कम से कम 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, और 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए रिजर्व कैटेगरी के लिए। और इसके लिए चेस्ट 83 से 87 सेंटीमीटर होनी चाहिए, 83 सेंटीमीटर अनएक्सपेंडेड और 87 सेंटीमीटर एक्सपेंडेड चेस्ट। इसके अलावा मेल रिजर्व कैटेगरी के लिए 81 सेंटीमीटर चेस्ट होनी चाहिए और 85 सेंटीमीटर होनी चाहिए आफ्टर एक्सपेंशन, यानी 81 without expansion, 85 centimetre with expansion. Female category के लिए 158 सेंटीमीटर जनरल के लिए हाइट होनी चाहिए और 156 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए रिजर्व कैटेगरी के लिए। Constable General Duty के लिए एज रहेगी 21 से लेकर 25 साल तक। ये एज काउंट होगी 1 अप्रैल 2018 को, यानी 1 अप्रैल 2018 को आपकी 21 से 25 के बीच में एज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये सभी जनरल कैटेगरी के लिए है। अगर आपकी रिजर्व कैटेगरी है एससी, एसटी या ओबीसी तो इसके हिसाब से आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। जैसे एससी और एसटी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन और ओबीसी के लिए 3 साल का relaxation. Physical standard sub inspector के लिए मेल के लिए हाइट कम से कम 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, और इसके लिए चेस्ट 83 सेंटीमीटर विदाउट एक्सपेंशन और 87 centimetre with expansion. Reserve category के लिए कम से कम 168 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और 81 सेंटीमीटर चेस्ट विदाउट एक्सपेंशन और 85 centimetre chest with expansion. Female general के लिए 158 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और रिजर्व कैटेगरी के लिए कम से कम 156 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। एज कम से कम इसके लिए 21 से लेकर 27 एज होनी चाहिए और ये एज काउंट होगी 1 अप्रैल 2018 को। अदर रिजर्व कैटेगरी के लिए रिलैक्सेशन एज का एज it is रहेगा जैसे गवर्नमेंट में दिया जाता है। फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट दोनों Constable के लिए और Sub Inspector के लिए सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, यानी इसके कोई भी मार्क्स ऐड नहीं होंगे। 80 मार्क्स का एग्जाम होने के बाद 10 मार्क्स एडिशनल क्वालिफिकेशन के दिए जाएंगे। Constable के लिए इसमें 7 मार्क्स में ग्रेजुएशन के लिए 4 मार्क्स दिए जाएंगे और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए 3 मार्क्स दिए जाएंगे। और Sub Inspector के लिए 7 मार्क्स में graduation degree in law, computer engineering, science, forensic medicine, forensic science, police science और क्रिमिनोलॉजी में अगर आपकी ग्रेजुएशन डिग्री है तो आपको 4 मार्क्स दिए जाएंगे। इन सभी के अलावा आपकी ग्रेजुएशन डिग्री किसी भी ब्रांच से हो आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। ऐसे ही पोस्ट ग्रेजुएशन में Engineering, science, forensic medicine, law, computer, forensic science, police science और क्रिमिनोलॉजी में से आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है। इसके अलावा आपके पास किसी भी ग्रेजुएशन डिग्री के साथ एमफिल हो या पीएचडी हो तो आपको तीन मार्क्स दिए जाएंगे। तो ये सब है सात मार्क्स Sub Inspector के लिए। इन सभी के अलावा एनसीसी के लिए तीन मार्क्स दिए जाएंगे। ए सर्टिफिकेट के लिए एक मार्क, बी सर्टिफिकेट के लिए दो और सी के लिए तीन मार्क्स दिए जाएंगे। टोटल एडिशनल क्वालिफिकेशन के लिए दस मार्क्स दिए जाएंगे। Written exam 80 marks, additional qualification 10 marks के अलावा मिसलेनियस के 10 मार्क्स दिए जाएंगे। इसमें applicant father, mother, spouse, brother, sister, son और डॉटर में से अगर कोई भी गवर्नमेंट जॉब पर नहीं है तो उसको पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। गवर्नमेंट जॉब्स का मतलब है सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट कोई भी जॉब हो, तो अगर इसमें किसी भी जॉब पर नहीं है तो उसको पाँच मार्क्स मिलेंगे। अगर कैंडिडेट ऑर्फन या विडो है तो उसको पाँच मार्क्स मिलेंगे। विडो को डायरेक्ट पाँच मार्क्स मिल जाएंगे, लेकिन ऑर्फेंस के लिए यानी अनाथ के लिए कुछ कंडीशंस है, यानी उन उसके फादर की डेथ 42 एज से कम एज में हुई हो, या सेकंड कंडीशन है जब उसके फादर की डेथ हुई हुई हो जब फर्स्ट या सेकंड चाइल्ड की एज कम से कम 15 साल से कम हो। अगर उनकी एज 15 साल से कम रहेगी तो उसको पाँच मार्क्स मिलेंगे। थर्ड है डीनोटिफाइड ट्राइब, यानी जो नोटिफाइड ट्राइब नहीं है हरियाणा में, जैसे विमुक्त जात जात है, टापरीवास है या नोमैडिक ट्राइब है हरियाणा के लिए, इन सभी कैंडिडेट को पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। इन सभी के अलावा एक्सपीरियंस के भी आठ मार्क्स मैक्सिमम दिए जा सकते हैं और 0.5 मार्क्स है एक साल का, यानी एक साल का आधा मार्क्स, तो इंटू सिक्सटीन टोटल एट मार्क्स आपको दिए जा सकते हैं। मिसलेनियस के टेन मार्क्स में से मैक्सिमम किसी भी कैंडिडेट को टेन मार्क्स मिल सकते हैं किसी भी कैटेगरी को मिलाकर, यानी दस मार्क्स से ज़्यादा उसको इस पार्ट में नहीं मिल सकते। फुल सिलेक्शन प्रोसीजर में सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा 80 मार्क्स का। रिटन एग्जाम होने के बाद टॉप के सेवन टाइम्स कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, हर एक कैटेगरी के seven times candidate physical screening test के लिए और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के लिए। ये दोनों क्वालिफाइंग इन नेचर है, यानी आपको इनमें सिर्फ क्वालिफाई करना है, इसके मार्क्स कहीं पर भी ऐड नहीं किए जाएंगे। जैसे पिछली भर्तियों में ऐड किए जाते थे हाइट के मार्क्स या कम टाइम में रेस कंप्लीट करने के मार्क्स, लेकिन इसमें ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, यानी आपको इसको सिर्फ क्वालिफाई करना। इसके बाद इसमें एडिशनल क्वालिफिकेशन मार्क्स ऐड किए जाएंगे। इसमें जैसे आपके ग्रेजुएशन के, पोस्ट ग्रेजुएशन के, इन सभी के मार्क्स दस मार्क्स ऐड किए जाएंगे। इसमें एनसीसी के भी तीन मार्क्स है। इसके बाद मिसलेनियस के दस मार्क्स ऐड किए जाएंगे। ये आपकी फैमिली कंडीशंस उन सभी पर डिपेंड करेगा। तो ये टोटल हंड्रेड मार्क्स का टेस्ट हो जाएगा। हंड्रेड में से आपकी कट ऑफ कट ऑफ लगाई जाएगी। इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। टोटल इन्हीं सभी को मिलाकर आपकी हंड्रेड में से कट ऑफ लगाई जाएगी। फ्रेंड्स, अगर अब भी आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट्स में लिखकर बता सकते हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा वो भी आप हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। हरियाणा पुलिस के एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आप study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम इस पर आपके लिए हेल्पफुल वीडियोस अपलोड करेंगे ताकि आपको एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए हेल्प मिल सके। इसमें हम हर तरह के हरियाणा जीके, करंट अफेयर्स और कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस भी अपलोड करेंगे।